BANKING BLOG के एक नए सेशन में मैं शशि आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। जैसा कि कल के वीडियो में आपको बताया था कि EPFO का वैकेंसी आया हुआ है और सिलेबस अभी अपडेटेड नहीं है, कुछ दिन में अपडेट कर दिया जाएगा NTA के वेबसाइट पे भी। तो कंप्यूटर तो वही सिलेबस सबको पता है, तो आज से कंप्यूटर क्लास आप लोग का स्टार्ट है और मॉक टेस्ट भी स्टार्ट है। तो आज से लगातार आपको कंप्यूटर का mock test, computer MCQ, computer theory आज से हम स्टार्ट कर दिए यूट्यूब पे। बाकी स-, आ, सारा सब्जेक्ट भी स्टार्ट होगा। लास्ट में आपको क्लास के बारे में भी बताएंगे। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको लाइव का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज पहला दिन है हमारा कंप्यूटर का। तो सबसे पहले COMPUTER AWARENESS ये सारे एग्जाम में आपको काम आएगा। इवन बैंक के सारे एग्जाम में, एसएससी के सारे एग्जाम में, जो भी रेलवे में पूछे जाते हैं सभी में ये वीडियो आपको काम आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कंटेंट देख लीजिए कि आपका सिलेबस क्या है, क्या-क्या एग्जाम में पूछा जाता है। तो सबसे पहले हिस्ट्री और GENERATION, ठीक है, हिस्ट्री और GENERATION आपको पढ़ना है। उसके बाद टाइप ऑफ कंप्यूटर, उसके बाद कंप्यूटर का हार्डवेयर, उसके बाद मेमोरी यूनिट और मैनेजमेंट उसका, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम, कंप्यूटर का लैंग्वेज, कंप्यूटर नेटवर्क, उसके बाद internet, computer malware security system जिसमें कि वायरस, एंटीवायरस सब के बारे में बताया जाएगा। उसके बाद लॉजिक गेट, उसके बाद डीबीएमएस, उसके बाद फाइल एक्सटेंशन, उसके बाद एमएस ऑफिस। देखिए एमएस ऑफिस को हम रेड कलर से डिनोट किए, इसका मतलब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट्स है। पहले का कंप्यूटर और 2022 से जो कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है सभी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, खासकर आईबीपीएस ओरिएंटल एग्जाम में जो बैंक्स के एग्जाम होते हैं, आरआरबी पीओ, आरआरबी क्लर्क, सबके मेंस में आता है। आरबीआई का असिस्टेंट के मेंस में भी कंप्यूटर आता है। अभी बिहार कोऑपरेटिव के मेंस में भी कंप्यूटर था, सब में ट्विस्टेड कंप्यूटर था। पहले होता क्या था कि आप 100 एमसीक्यू रट लेते हैं, 5-10 उसमें आ जाता था, लेकिन अब ऑपरेशनल बेस हो गया, यानी कि जो भी ऑपरेशन बेस सीखा हुआ है, जो वर्क किया हुआ है कंप्यूटर में, उसके लिए कंप्यूटर आसान है। जो सिर्फ थ्योरी रटा हुआ है उसके लिए अब मुश्किल होने वाला है। तो ध्यान से आपको देखना है, इसलिए एमएस ऑफिस को बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को पढ़ना है। और लास्ट में फुल फॉर्म और टर्मोलॉजी ऑफ कंप्यूटर, यानी 15 क्लास और हर क्लास में दो, दो दिन, एक थ्योरी के लिए, एक एमसीक्यू के लिए, यानी 30 क्लास में कंप्यूटर आपका ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
तो आज का हमारा टॉपिक है history and generation of computer. Computer का जो पीढ़ियाँ हैं और कंप्यूटर का जो इतिहास है उसके बारे, बारे में हम लोग बात करेंगे। अब देखिए, सबसे पहले हिस्ट्री क्या है कंप्यूटर का। तो 1940 के पहले जो भी इंसिडेंट कंप्यूटर के क्षेत्र में हुए हैं वो हिस्ट्री में आ जाएगा, और 1940 के बाद जो भी इंसिडेंट हुए हैं वो आपका GENERATION में आ जाएगा। यही आपका हिस्ट्री है, ठीक है। अब हिस्ट्री में जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको हम बता देते हैं, छोटा-छोटा पॉइंट्स है, उसके बाद सीधे GENERATION पे चले जाते हैं। तो सबसे पहले जो बार-बार हिस्ट्री में देखिए क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन GENERATION से आएगा, ये कंफर्म है। हिस्ट्री में सबसे इम्पोर्टेंट है अबकस, ठीक है। तो 2600 बीसी में ये एक अबकस जो मैकेनिकल कैलकुलेटर था, ये चाइना में इसका आविष्कार हुआ। उसके बाद उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस, सॉरी, सोलह सौ चौदह से 1617 जॉन नेपियर के द्वारा नेपियर बॉन लाया गया, ठीक है। उसके बाद 1500 ईस्वी में आपका जो विनिक के द्वारा एक क्रेडिट लिया गया था, किसके लिए, फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटर लाया गया था 1500 ईस्वी में। ये बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद 1642 ईस्वी में, ठीक है, पास्कल के द्वारा पास्कल कैलकुलेटर जिसका 8 डिजिट का कैपेसिटी था, कितना था, 8 डिजिट कैपेसिटी पास्कल के द्वारा 1642 में लाया गया था। उसके बाद बात करते हैं इनैक के बारे में। ये electric, electronic numerical integrator and computer, ठीक है, इसको जो डेवलप किया गया था जेपी के द्वारा और जेएम के द्वारा। हम लोग पढ़ते हैं जेपी और जेएम, ठीक है, यानी शॉर्ट में इसका नाम हम लोग याद रखते हैं। It was the first general purpose electronic computer based on the decimal number. आपसे पूछा जाएगा डेसिमल नंबर पे बेस पे फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर किसने डेवलप किया गया था, तो जेपी और जेएम के द्वारा। क्लियर है। चलिए 1926 में, 1926 में एक न्यूयॉर्क में आपको ट्रांजिस्टर का आविष्कार हुआ था। याद रखिएगा, जूलियस के द्वारा ट्रांजिस्टर का आविष्कार हुआ था। उसके बाद 1936 से 1938 के बीच में, ठीक है, कोनाट के द्वारा फर्स्ट पर्पज प्रोग्रामेबल कंप्यूटर जिसको जेड वन बोला जाता है, ये लॉन्च किया गया था। ये जो भी डेट है, इवेंट है, इसको दिमाग में आपको रखना है। 1942 में, 1942 में फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर आया था, ठीक है, बेरी के द्वारा, वो भी आपको याद रखना है। उसके बाद 1944 में जो आ, जो हमारा हार्वर्ड एल्किन है, ठीक है, जिसको हार्वर्ड मार्क वन बोलते हैं, वो आईबीएम के द्वारा डिजाइन किया गया था। ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया और सबसे इम्पोर्टेंट है, आपसे अगर पूछेगा फर्स्ट लैपटॉप किस कंपनी के द्वारा कब आया था, तो 1981 में हमारा फर्स्ट लैपटॉप इंट्रोड्यूस किया गया था इप्सन के द्वारा। किस कंपनी के द्वारा? इप्सन के द्वारा, जो कि अभी इंक मैन्युफैक्चरर कंपनी और प्रिंटर मैन्युफैक्चरर कंपनी मानी जाती है।
ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला है, अब हिस्ट्री इतना ही है, जो मेन मेन टॉपिक है आपको हम बता दिए, इससे ज़्यादा का ज़रूरत नहीं है, पूछा भी इससे ज़्यादा नहीं जाता है। अब GENERATION OF COMPUTER, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा, तीन चीज़ इसमें पूछता है। GENERATION OF COMPUTER में बस तीन चीज़ ही आपसे पूछा जाएगा कि GENERATION OF COMPUTER में किसका यूज हुआ, मेमोरी किसके लिए, मेमोरी में क्या यूज होता था, ठीक है, और उसके बाद इसका जो कभी-कभी ईयर भी पूछ देता है। तो आपको ये तीन चीज़ और एग्जाम्पल, चार चीज़ आपको हर GENERATION में आपको ज़रूरी है, वो ध्यान में रखिएगा। तो फर्स्ट GENERATION जो कंप्यूटर था 1940 से 1956 तक चला और इसमें वैक्यूम ट्यूब इन्वेंट हुआ था। वैक्यूम ट्यूब क्योंकि उस समय बहुत सस्ता था, इस कारण से इसका आविष्कार हुआ। लेकिन वैक्यूम ट्यूब में क्या होता था, क्योंकि साइज बड़ा था तो जो भी कंप्यूटर इस समय बना उसका साइज बड़ा। अब साइज बड़ा होगा तो आप समझ सकते हैं और हीट कैपेसिटी भी ज़्यादा होगा, उसको ठंडा करने के लिए एसी लगाना पड़ता था। ये सब दिक्कत होने लगा था हमारा कब, फर्स्ट GENERATION कंप्यूटर में। ठीक है, आप देख लीजिए इस टाइप का इतना बड़ा कंप्यूटर हुआ करता था। आज का कंप्यूटर और फर्स्ट GENERATION कंप्यूटर का आप लोग कंपैरिजन देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है, अब देखिए यह जो पहला पीढ़ी का कंप्यूटर था वो एडवांस नहीं होते थे, काफ़ी इसमें खामियां थी क्योंकि पहली बार इन्वेंट हुआ था, और इसके साथ साथ बहुत जल्दी गर्म होता था, बड़ा था तो गर्म होगा क्योंकि उस समय हीटिंग, आ, कूल, कूलिंग उस समय उतना काम नहीं करता था। ठीक है, अब फर्स्ट जो कंप्यूटर था इसमें जो batch op-, आ, बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, जब टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम में हम लोग जाएंगे तो आपको हम बताएंगे कि, आ, बैच ऑपरेटिंग क्या होता है, वो आगे हम लोग पढ़ने का चीज़ है। बस याद रखिए कि फर्स्ट GENERATION कंप्यूटर में आपको बैच ऑपरेटिंग सिस्टम यूज होता था। ठीक है, इसमें प्रोग्राम करने में बहुत सारा दिक्कत भी होता था। अगला है, इसमें मेमोरी किसका यूज होता था, मैग्नेटिक ड्रम का यूज होता था मेमोरी के लिए। ठीक है, और ये 4000 बिट्स पे काम करता था। और एग्जाम्पल पूछेगा कि कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं फर्स्ट GENERATION कंप्यूटर का, तो याद रखिएगा इनैक हो गया, ये सारा फर्स्ट GENERATION कंप्यूटर का एग्जाम्पल है। बट ये भी बहुत बार पूछता है, जो आई बी एम 650 है ये सबसे पॉपुलर हुआ था फर्स्ट GENERATION कंप्यूटर में। ठीक है, फर्स्ट GENERATION कंप्यूटर में सबसे इम-, अगर पूछेगा तो आई बी एम 650 सबसे प्रचलित रहा था। आगे आते हैं हम लोग, देखिए एडवांटेज और डिसएडवांटेज हम हर जगह पांचों GENERATION में हर जगह नहीं लिखे हैं। अब समझिएगा एडवांटेज और डिसएडवांटेज। फर्स्ट GENERATION में कंप्यूटर बड़ा होगा, तो हीटिंग कैपेसिटी उसका ज़्यादा होगा, हीट ज़्यादा करेगा, इफ़िशेंसी कम होगा उसका। अब जैसे जैसे GENERATION में साइज छोटा होता जाएगा तो सबका हीटिंग कैपेसिटी कम होता जाएगा और रिलायबल ज़्यादा होता जाएगा। यही एडवांटेज है। डिसएडवांटेज में बिजली बहुत खाएगा, हीटिंग बहुत गर्मी करेगा, साइज बहुत बड़ा होगा, तो ये डिसएडवांटेज है। जैसे जैसे आपका ये घटेगा GENERATION वाइज तो ये सब चीज़ ठीक होता जाएगा। तो यही एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है। ये पांचों GENERATION में इतना ही पढ़ना है आपको, ठीक है। अब सिर्फ आपको हर GENERATION में याद रखना है किसका यूज होता था। तो फर्स्ट GENERATION में वैक्यूम ट्यूब, ठीक है। उसके बाद हाँ, जो पूछा जाएगा आपसे कि कैलकुलेशन किसके बेस पर होता था, मिली सेकेंड गणना कर सकते थे, ठीक है। उस समय वैक्यूम ट्यूब आसानी से मिलता था, आपको बता ही दिए। अब आगे बात करते हैं डिसएडवांटेज में, तो साइज काफ़ी बड़ा था, अभी बताएं आपको। और कंप्यूटर को ठंडा करने के लिए एसी का ज़रूरत पड़ता था, आकार बड़ा होता था, अधिक मात्रा में बिजली का इस्तेमाल होता था। तो ये सब जो रीजन है इसके कारण इसका डिसएडवांटेज था फर्स्ट GENERATION ऑफ कंप्यूटर में। आइए सेकंड GENERATION कंप्यूटर में। सेकंड GENERATION कंप्यूटर 55 से 65 और ये ट्रांजिस्टर बेस्ड था, इन्वेंट किया गया था, ठीक है। और मैग्नेटिक कोर यूज होता था प्राइमरी स्टोरेज के लिए, बत्तीस हज़ार बिट्स पर काम करता था। और जो इम्पोर्टेंट जो हमारे सेकंड GENERATION कंप्यूटर है उसका एग्जाम्पल आपके सामने है, बस दिमाग में रखना है, याद तो रहता नहीं लेकिन बस दिमाग में रखना है, ठीक है। आते हैं इसको डिटेल देखते हैं। साइज देखिए, फर्स्ट GENERATION से सेकंड GENERATION में कितना अंतर हो गया साइज में, ठीक है। चलिए अब देखिए कंप्यूटर का जो दूसरा पीढ़ी था वो छप्पन से स्टार्ट हुआ। उसके बाद इसमें ना ट्रांजिस्टर का यूज हुआ। अब ट्रांजिस्टर वैक्यूम ट्यूब के मुकाबले छोटा था तो साइज ऑटोमेटिक छोटा हो जाएगा। अब जब साइज छोटा हो गया तो जब साइज छोटा होगा तो गर्मी भी कम करेगा। अब इसमें साइज छोटा होने के कारण ज़्यादा रिलायबल हो गया, काफ़ी तेज़ काम करना स्टार्ट कर दिया फर्स्ट GENERATION के अकॉर्डिंगली अगर देखें तो, ठीक है। और इसमें बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ साथ मल्टी प्रोग्रामेबल ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज होने लगा। आप लोग कमेंट करके बताइए कि फर्स्ट GENERATION में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम काम करता था। फर्स्ट में बैच प्रोसेसिंग और सेकंड में batch plus multi programmable operating system काम करने लगा। उसके बाद एडवांटेज में फिर वही चीज़ है, आप लोग ध्यान से देखिएगा, बस याद रखिएगा माइक्रो सेकंड कैलकुलेट करने लगा। और पहला पीढ़ी के मुकाबले कंप्यूटर मेंटेन करना आसान था, साइज था, साइज छोटा हो गया और ये सब एडवांटेज है, ठीक है। आते हैं डिसएडवांटेज, फिर वही चीज़ है कि दूसरे GENERATION में कंप्यूटर कम गर्मी पैदा करते थे, इसे ठंडा करने के लिए एसी का ज़रूरत था। इस दूसरे GENERATION में लगातार मेंटेन करने का ज़रूरत पड़ता था, इसका इस्तेमाल कुछ विशेष काम पूरा करने के लिए किया जाता था, ठीक है। चलिए थर्ड GENERATION में देखिएगा, थर्ड GENERATION पैंसठ से सिक्सटी वन, सेवेंटी वन आईसी का यूज होना स्टार्ट हो गया, इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। किसके द्वारा इन्वेंट हुआ था? जेके के द्वारा और आरएन के द्वारा।
शॉर्ट में याद रखिएगा, ज़्यादा याद रहेगा, लॉन्ग में भूल जाइएगा। एक लाख अट्ठाईस हज़ार बिट्स पे काम करता था, multi programmable. Keyboard monitor third generation में पूछा जाएगा आपसे कीबोर्ड मॉनिटर कब कौन सा GENERATION में आया था, तो थर्ड GENERATION कंप्यूटर में कीबोर्ड और मॉनिटर आ गया था, ठीक है। IBM 360 और 370 फेमस था, और ये याद रखिएगा एग्जाम्पल है, ठीक है, थर्ड GENERATION का। और साइज़ देख लीजिए, ये एक तरह से आपके टेबल पे अब आना लायक हो गया था। ये आपका स्क्रीन हो, मॉनिटर हो जाता था, यहीं पे कीबोर्ड हो जाता था, और फिर इसमें यहाँ पे आपको वर्क करने के लिए दिया जाता था। अब जो तीसरा GENERATION का कंप्यूटर था, आईसी चिप, और आईसी चिप में यूज होता था। और इसको देखिए एक चीज़ और कि इसमें क्या होता था कि इसको एक और नाम से जाते थे, सिलिकॉन चिप के नाम से भी जाते थे। और तीसरा पीढ़ी में ये ज़्यादा रिलायबल भी था सेकंड के मुकाबले, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम डिटेल पूरा लिख दिए, पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा और शॉर्ट में ही आपको ज़्यादा समझना है। एक चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है, इस पीढ़ी में टाइम शेयरिंग, और इस पीढ़ी में एक सेकेंड क्या हो रहा है, हाँ, इस पीढ़ी में आपको टाइम शेयरिंग, ठीक है, आपको इस, इसमें time sharing plus multi programming operating system का यूज होता था, ठीक है। और इस पीढ़ी में हाई लेवल लैंग्वेज, देखिए ध्यान से देखिएगा, कोबाल, पास्कल सब यूज होता था थर्ड में, फोर्थ में फिर सी प्लस प्लस, उसके साथ आगे बढ़ता जाएगा। चलिए फोर्थ GENERATION में 71 से 90 L S I, L S I आप लोग फुल फॉर्म बताइएगा, ठीक है, एल से लार्ज होता है, ठीक है। अब फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में करके बताइए एल एस आई का। 100 मिलियन बिट्स पे काम करता था माइक्रो प्रोसेसर, उसमें लगना स्टार्ट हो गया 4004, उसमें फोर्थ GENERATION में लगना स्टार्ट हो गया था। उसके बाद real time, time sharing, distribution और नेटवर्क ओएस सब इंट्रोड्यूस किया गया था फोर्थ GENERATION में। ये याद रखना है, फोर्थ GENERATION कंप्यूटर में time sharing, real time, distribution and network OS are introduce. आइए डिटेल देखते हैं। साइज देख लीजिए, और छोटा हो गया, थर्ड से और छोटा हो गया फोर्थ, ठीक है। चलिए अब कंप्यूटर का जो चौथा पीढ़ी था, ठीक है, उसमें एल आई इंटीग्रेटेड सर्किट के जगह एल एस आई सर्किट होते थे, लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड इसको बोलते हैं, ठीक है। इसमें आईसी की जगह और छोटा-छोटा मिला के एक बड़ा एल एस आई सर्किट लगाया जाता था। और इसमें चौथी पीढ़ी आने के बाद कंप्यूटर और भी ज़्यादा आधुनिक हो गया, और इसमें पीढ़ी में आते ही कंप्यूटर के काम करने की क्षमता, स्पीड दोनों ही बढ़ गया। GENERATION कंप्यूटर का और साइज को छोटा किया, जिसके कारण फीचर और बढ़ गए और इसका साइज काफ़ी छोटा हो गया और एक साथ कंप्यूटर के सारे फीचर भी इंस्टॉल किए जा सकते थे इस पीढ़ी में।
Real time, time sharing, distributed operating system का यूज होता था। और कोबल पास्कल थर्ड GENERATION में और फोर्थ GENERATION में इंट्रोड्यूस हो गया सी और सी प्लस प्लस। तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि सी और सी प्लस प्लस कौन से GENERATION में इंट्रोड्यूस हुए थे, तो वो हुए थे फोर्थ GENERATION कंप्यूटर सिस्टम में। ठीक है, चलिए फिफ्थ GENERATION देखते हैं। तो 1990 से लेकर टिल डेट अभी चल रहा है फिफ्थ GENERATION कंप्यूटर सिस्टम। इसमें U L S I, S L S I और ए आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे वर्क करता है ये। और रोबोटिक सब जगह ये काम होना स्टार्ट हो गया, पैरेलल प्रोसेसिंग भी शुरू हुआ इसमें। उसके बाद लैपटॉप, डेस्कटॉप, नोटबुक, अल्ट्राबुक और क्रोमबुक सब आपको देखने को मिलेगा। फिफ्थ GENERATION में ही सबका इजाद हुआ। सबसे सफल अगर इन्वेंशन था तो फिफ्थ GENERATION कंप्यूटर में, और ये लास्ट GENERATION है, इसका तो कोई GENERATION नहीं आएगा। देखिए ये हमारा पीसी, हमारा लैपटॉप, लैपटॉप, ये क्रोमबुक है सॉरी, और ये फिर हमारा पीसी है। तो साइज़ देख लीजिए फर्स्ट GENERATION और फिफ्थ GENERATION में कितना का डिफरेंस हो गया। चलिए पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में सभी पीढ़ियां से बेहतर है और इसमें इस बात का अंदाज़ा इस चीज़ से लगाया जा सकता है कंप्यूटर बिल्कुल इंसानों की तरह व्यवहार करने लगा है एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के यूज के कारण। ठीक है, अभी वर्तमान में पांचवा पीढ़ी चल रहा है यानी फिफ्थ GENERATION चल रहा है और ये आखिरी पीढ़ी है। इस पीढ़ी में सी प्लस प्लस और सी, जावा और डॉट नेट आदि का उपयोग भी शुरू हो गया है। ठीक है, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर का इस्तेमाल स्वास्थ्य के क्षेत्र में, मनोरंजन के क्षेत्र में और रोबोट बनाने के क्षेत्र में किया जाता है। आजकल गेम का क्षेत्र में भी इसका यूज खूब होता है। ठीक है, इस कंप्यूटर्स में सबसे ज़्यादा स्पीड पाया जाता है। धीरे धीरे कंप्यूटर के पांचवी पीढ़ी को और भी ज़्यादा विकसित किया जा रहा है और जिससे और भी एडवांस चीज़ आया जाए। ठीक है, आपका हिस्ट्री और GENERATION ख़त्म। अब आपको एमसीक्यू नेक्स्ट क्लास में आपको एमसीक्यू बताना है। तो अभी पूरे क्लास को फिर से देख लीजिए और एमसीक्यू आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देके बताना है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत लोग क्लास के बारे में पूछ रहे थे, सर क्लास के बारे में बताइए। देखिए अभी यूट्यूब पे तो फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास चल रहा है। ठीक है, अगर आप गूगल मीट पे क्लास करना चाहते हैं फेस टू फेस सारे कोर्सेज का, ठीक है, SSA का जो भी स्टूडेंट क्लास गूगल मीट पे करना चाहता है फेस टू फेस, इस नंबर पे कांटेक्ट हमसे कर सकते हैं।
ठीक है, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। 68 है, ठीक है, 7654257468। उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इसके बाद तुरंत आपको एमसीक्यू का वीडियो भी मिल जाएगा रात तक आज। उम्मीद करते हैं आपको।